Hello friends, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज मैं आपसे वीडियो में डिस्कस करूंगा कि जिस दिन हम अपने घर की छत डालते हैं, Slab casting करते हैं, उससे एक दिन पहले हमें छत में ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो Check कर लेनी चाहिए। साथ ही दोस्तों साइट पे भी हमें कुछ चीज़ें ध्यान में रखनी होती हैं, वो सब बातें इस वीडियो में बताने वाला हूं और जो कहीं ना कहीं आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्प भी करेगा। क्योंकि दोस्तों जैसे कि आप सभी जानते हैं कि जिस दिन छत डलती है उस दिन वैसे ही काफ़ी ज़्यादा प्रेशर रहता है, काफ़ी ज़्यादा जल्दी जल्दी में सारे काम होते हैं, तो कहीं ना कहीं बहुत सी छोटी छोटी गलतियां हो जाती हैं और कहीं ना कहीं दोस्तों उससे काफ़ी बड़ा नुकसान भी हमें देखने को मिलता है आगे चल के। तो वो गलतियाँ भी ना हो और आपकी सही तरीके से छत डले। तो यहाँ दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको क्या Check करना है एक दिन पहले, कि जो भी हमारी छत में सरिया वरिया सब बन गई हैं तो हमें देखना है कि हमारी छत में कवर ब्लॉक लगा दिए हैं या नहीं, या सही तरीके से लगे हैं या नहीं, ये चीज़ें Check करनी है। कवर ब्लॉक दोस्तों आपको लगाने बहुत ज़्यादा नेसेसरी हो जाते हैं, क्योंकि दोस्तों अक्सर मैंने कुछ साइडें ऐसी देखी हैं जहाँ पे क्या करते हैं, कवर ब्लॉक का इस्तेमाल ना करके वो यूं ही जब छत डल रही होती है तो हाथ से ही ऑन साइड उसको सरिया उठाते हैं। अब दोस्तों इस तरीके से आप सरिया उठाते हैं तो कहीं ना कहीं दोस्तों क्या होता है कि छत में सरिया कहीं ज़्यादा उठ जाता है, कहीं कम उठ जाता है। मैं ये नहीं कह रहा कि नहीं उठता है, और उसमें अंडुलेशन सा आ जाता है, ठीक है। और जब कभी सरिया जब कंक्रीट सूखता है तो सरिया अपनी शेप में आने की कोशिश करता है, क्योंकि उसमें थोड़ी सी इलास्टिसिटी भी होती है, और उसके कारण क्या होता है कि क्रैक डेवलप हो जाती है हमारी छत में। और वो क्रैक दोस्तों ऐसी होती है कि वो नीचे से ही होती है, तो पानी भी पेनिट्रेट यानी कि बारिश होती है तो पानी भी नीचे जाने लगता है। तो ये दोस्तों बहुत बड़ा कारण हो जाता है हमारी छत में अगर कवर ब्लॉक आप इस्तेमाल नहीं करते हैं। अब यहाँ पे मैं एक चीज़ और बोलना चाहूँगा, ज़रूरी नहीं है कि आप कवर ब्लॉक इमरजेंसी केसेस में बोल रहा हूँ कि ऐसा नहीं कि आपको जो मैं बताने वाला हूँ वही इस्तेमाल करें। इमरजेंसी केसेस ऐसे होते हैं कि हो सकता है कि आपकी मार्केट में उस टाइम आपको नियर पास नहीं मिल रहे हों, या फिर कह सकते हैं कि आप अफोर्ड नहीं कर पाते हैं। तो दोस्तों मार्केट में जो भी हमारे मार्बल के टुकड़े वगैरह होते हैं, जो मार्बल के पीस होते हैं, उनको कवर ब्लॉक की फॉर्म में आप तोड़ लीजिए अपने मिस्त्री लेबर से बोल के, और उसके बाद उन्हीं को आप जगह जगह बिछा दीजिए नीचे, जिससे हमारी शटरिंग और सरिया के बीच में गैप बना रहे। एक इंची आप मान के चले कि आपको बीस, बीस से पच्चीस एम एम आपको रखना ही रखना है। ये हो गया हमारा पहला पॉइंट। अब यहाँ पे दोस्तों अगर मैं दूसरे पॉइंट की बात करूँ तो आपको ध्यान ये रखना है कि देखिए अक्सर क्या होता है कि जो प्लाईवुड वगैरह होती हैं हमारे साइडों में लगाई जाती हैं शटरिंग की, तो दोस्तों क्या होता है कुछ प्लाईवुडों पे काफ़ी मिट्टी वगैरह होती है, या कह सकते हैं कुछ ऐसा कूड़ा कबाड़ा तो नहीं है, उस चीज़ को आप साफ़ कर लीजिए, पानी वानी से साफ़ कर दीजिए, जिससे हमारी कंक्रीट जब डले तो मिट्टी नहीं हो किसी तरह की। क्योंकि कंक्रीट में एक बार आपका थोड़ा सीमेंट कम हो जाए चल जाएगा, लेकिन अगर मिट्टी आ जाती है तो दिक्कत हो जाती है, बाउंडिंग नहीं बन पाती है। अब यहाँ पे दोस्तों अगर मैं तीसरे पॉइंट की बात करूँ तो वो तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, और दोस्तों मैंने ज़्यादातर साइडों पे जो देखा है वो इस तरह की गलती देखी है जो मैं बताने वाला हूँ आपको। वो ये है कि कॉलम जो होते हैं हमारे, जैसे मान लीजिए कि आपने अपनी छत की सरिया बांध दी है और फिर आपने छत में थोड़े-थोड़े अपनी कॉलम की सरिया ऊपर निकाल दी है। अब ज़रूरी नहीं है कि नीचे से आने वाला कॉलम आपका वो दो से तीन फीट ऊपर रहे छत डलने के बाद। लेकिन कुछ कॉलम ऐसे होते हैं जिसमें थोड़ी बहुत सरिया रहती है, फिर हमें सरिया लैप करनी होती है ताकि इन फ्यूचर कभी आप जब कॉलम बनाएं या घर बनाएं तो वहाँ पे लैप कर सकें। अब यहाँ पे दोस्तों क्या होता है कि कुछ लोग तो क्या करते हैं, सिर्फ नाम के लिए ही सरिया बांध देते हैं कॉलम में, जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे आप देखें कि नीचे से जो कॉलम में लैपिंग की है वो सिर्फ सरिये के ऊपर ऊपर ही की गई है। आप देख रहे होंगे कि बिल्कुल बहुत ही ना के बराबर ही लैपिंग की गई है, जो कि लैपिंग बिल्कुल गलत है। हमें बिल्कुल अंदर से करनी चाहिए थी बीम के और कॉलम के जंक्शन से, तभी हमारे कॉलम में किसी तरह की मजबूती आती। अब यहाँ पे दोस्तों मुझे तो लगता नहीं कि कुछ फ़ायदा इसका होने वाला है, क्योंकि दोस्तों अगर आप पहले ध्यान नहीं देंगे हो सकता है इस पर कंक्रीट वगैरह डल जाए तो दिखाई ना दे बाद में। अब ऐसे दोस्तों एक तो ये हो गया, और दूसरी गलती मैंने इसी में सेम देखा है कि जो हमारा कॉलम है उसमें बारह एम एम की सरिया नीचे से आ रही है, या चार सूत की या पाँच सूत की, जो भी सूत की सरिया आपकी आ रही है, तो क्या करते हैं बहुत से लोग सिर्फ नाम के लिए ही ऊपर सरिया डाल देते हैं ऐसे ही, जिसमें कि चाहे वो बारह एम एम की या दस एम एम की। एक जगह देखी थी मैंने कि एक जगह नहीं काफ़ी जगह की नीचे से बारह एम एम की सरिया है और बस यूं ही उसको लैब देने के लिए दस एम एम की सरिया दे दी है। तो ये चीज़ें ना करें दोस्तों। ये यहाँ पे अगर मैं मुझसे कोई पूछे कि ये किस तरह की गलतियाँ हैं, किसकी वजह से होती हैं, तो देखिए यहाँ पे मकान मालिक का कोई रोल नहीं आता है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो मकान मालिक को क्या पता कि यहाँ पे इस तरीके से, उनको ये भी नहीं पता होता कि लैपिंग कितनी देनी है कितनी नहीं देनी। ये सारी चीज़ें तो दोस्तों एक ठेकेदार ही या मिस्त्री ही जानेगा। और दोस्तों यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो ज़रूरी नहीं कि हर मकान मालिक अपना दूसरी तीसरी बार मकान बना रहा है। मैं सोचता हूँ साठ से सत्तर अस्सी परसेंट लोग तो ऐसे ही होते हैं जो अपनी लाइफ में पहली बार ही मकान बना रहे होते हैं, वहीं वो इतनी गलतियाँ देख के इन सब चीज़ों का एक्सपीरियंस करते हैं, तभी वो आगे फॉरवर्ड कर पाते हैं। अगर मैं नेक्स्ट गलती की बात करूँ तो क्या हो जाता है कि जो भी हमारी छत में पाइप वगैरह होते हैं, जो कंडक्टिंग पाइप होते हैं, तो आप अपने इलेक्ट्रिशियन से बोल दीजिए पहले ही कि भाई मेरी कल छत डलने वाली है और आज ही मुझे अपनी छत में सारे पाइप चाहिए, जहाँ जहाँ आप देना चाह रहे हो और जहाँ जहाँ आपको लगता है नेसेसरी है, ठीक है। अब होता क्या है, जैसे कि मैंने कुछ ऐसी साइडों पे भी मैंने सुपरविज़न की है कि आपकी छत भी डल रही है और साथ ही दोस्तों वहाँ पे क्या हो रहा है कि पाइप वाला पाइप लगा रहा है। अब उस कंडीशन में दोस्तों एक तो लेबर की तादाद बढ़ जाती है साइड छत पे, और दोस्तों फिर एक होती है मशीन वाली लेबर जो जल्दी जल्दी काम करती है और उनको फ़र्क नहीं पड़ता पाइप नीचे पड़ा है या कुछ पड़ा है, और एक होता है जो नॉर्मली लाइट वाले होते हैं, तो ना तो वो प्रॉपर सही से उसको फिट कर पाता है और जल्दबाजी में कहीं ना कहीं थोड़े बहुत पाइप के जॉइंट वगैरह स्लिप हो जाते हैं या फिर रह जाते हैं। ये चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें। अब यहाँ पे अगर मैं नेक्स्ट पॉइंट की बात करूँ तो आपको क्या ध्यान रखना है, जो ये है कि देखिए जो भी आपकी साइडों पे मटेरियल है जो आप अपनी छत के लिए स्टोर स्टोर करने वाले हैं, वो चीज़ का ध्यान रखना है। चाहे आपकी देखिए कोई भी साइड है, चाहे आपकी छत डल रही है या एक मंजिल या दो मंजिल जो भी है, तो उसमें आपके कितने सीमेंट के बैग लगने वाले हैं, आप अपने ठेकेदार से इसकी राय ले लीजिए।
और वो स्टॉक में करा लीजिए, चाहे दस बैग आप एक्स्ट्रा रखिए, कम बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए। ऐसे ही दोस्तों हमारा अदर मटेरियल है, चाहे वो हमारा रेत है, चाहे वो हमारा एग्रीगेट है, ये सारी चीज़ें बिल्कुल आप स्टॉक में रखिए। क्योंकि दोस्तों एक बार दो बार मैंने ऐसा देखा है कि जब छत डलते डलते सब शाम हो जाती है और वहाँ पे जब पता चलता है कि भाई सीमेंट कम हो गया है या आपका रेत बजरी कम हो गया तो दिक्कत होती है। वहाँ आने को तो आ जाता है, लेकिन दोस्तों कहीं ना कहीं या तो आप जब किसी से मंगाते हैं तो वो मुंह टेढ़ा करता है कि आपने पहले नहीं बताया, या फिर दोस्तों हो सकता है कि वो थोड़ा चार्ज आपसे ज़्यादा ले। अब यहाँ पे अगर मैं नेक्स्ट पॉइंट की बात करूँ तो जैसे जो भी हमारे मशीन होती हैं, देखिए यहाँ पे मैं ये चीज़ मैंने देखा है कि आपकी जो मशीन फिट होती है साइट पे, वो आपको जिस दिन छत डल रही है उससे एक दिन पहले ही शाम तक करा लेनी है कि भाई तो शाम तक फिट कर देना, अगले दिन बस मुझे छत डालनी है, नौ से साढ़े नौ बजे से हमारा काम स्टार्ट हो जाएगा। अब जैसे मान लीजिए मैंने कुछ ऐसे भी देखा है कि आपकी जिस दिन छत डल रही थी उसी दिन सुबह में मॉर्निंग में, या तो वो अगर पहले ही लग जाती है, जैसे कि अगर वो बोल दे कमिट कर दे कि मैं पाँच बजे से पहले लगा दूंगा या छः बजे सात बजे आठ बजे से पहले लगा दूंगा तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ज़्यादातर क्या होता है दस बजे साइट पर मशीन आती है, फिर वो एक डेढ़ घंटा ले लेती है। मैं समझता हूँ मशीन को लगाने में एक से डेढ़ घंटा कम से कम लगता ही लगता है अगर आपकी एक मंजिल है तो। अब यहाँ पे दोस्तों इस तरह की ये कहते हैं टाइमिंग इशू हो जाते हैं। अब जैसे मान लीजिए थोड़ा लेट हो जाएंगे तो क्या होगा, होने को तो कुछ नहीं होगा, छत तो आपकी डलेगी, लेकिन फिर नाइट में आप नाइट तक आपका हो सकता है समय लग जाए, तो वो भी चीज़ नहीं है, समय से सारी चीज़ें फिनिश हो जाए वो मैटर करती हैं। देखिए यहाँ पे इस वीडियो में तो कुछ चीज़ें ऐसी थी जो टेक्निकली ध्यान रखनी है, कुछ नॉन टेक्निकली, चाहे वो मकान मालिक है चाहे वो ठेकेदार है, उन वो भी ध्यान रख सकता है। आई होप आपको दोस्तों ये वीडियो क्लियर हुई है। इन केस अगर दोस्तों इस वीडियो के रिगार्डिंग कुछ डाउट है या आपको कुछ पूछना है अपने घर में काम होते हुए जो भी चल रहा है आपकी साइट पे, तो आप हमें इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, जो भी फ़ोटो है आप साइन कर सकते हैं ताकि हम उसका और अच्छे से आपको सॉल्यूशन दे सकें। और दोस्तों अगर मैं यहाँ बात करूँ वीडियो अच्छी वीडियो लाइक जरूर कर देना। आपको लगा कि वीडियो में आपके लिए यूज़फुल है या आगे जो भी वीडियो मैं डालने वाला हूँ या पीछे जो भी डाली है उनको देख के अगर लगे तो चैनल को भी subscribe जरूर कर लेना। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो पर। Thank you.